लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने बूंदी रेलवे स्टेशन पर 60 लाख रुपए के विकास कार्यों का आज लोकार्पण किया। लोकसभा अध्यक्ष ने स्टेशन पर सौंदर्यीकरण कार्यों, चित्रकारी और यात्रियों के लिए अत्याधुनिक सुविधाओं का भी उद्घाटन किया। लोकसभा अध्यक्ष इन दिनों अपने संसदीय क्षेत्र कोटा के दौरे पर हैं। पत्रकारों से वार्तालाप में उन्होंने कहा कि स्टेशन पर सुविधाएं सम्मिलित होने से इस क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा।
बूंदी रेलवे स्टेशन का सौंदर्यीकरण और यात्री सुविधाओं के हिसाब से विस्तार किया जा रहा है, ताकि जो भी देशी विदेशी पर्यटक यहाँ पर आए उन यात्रियों को रेल की व्यापक और बेहतरीन सुविधाएं मिले। इसलिए रेल विभाग के द्वारा इसके प्लेटफार्म से लेकर, इसके बैठने की सुविधा से लेकर, इसके वेटिंग रूम से लेकर जो जो भी एक रेल यात्री के लिए आवश्यक है उन सबका इंतजाम किया जा रहा है। और इसीलिए आने वाले समय में बूंदी के अंदर चाहे पर्यटन की दृष्टि से, चाहे कृषि की दृष्टि से, हम इसको और किस तरीके से देश के प्रमुख केंद्र में ला सकते हैं। यहाँ का चावल केवल बासमती केवल चावल यही नहीं, दुनिया में इसकी खुशबू है। यहाँ के सैंड स्टोन की देश में नहीं दुनिया के अंदर इससे बढ़िया पत्थर नहीं हो सकता। और इसी तरीके से पर्यटकों के रूप में भी बूंदी एक आकर्षण का केंद्र बनेगा। जब रात को बूंदी पसार लाइट से यहाँ के महल, यहाँ की बावड़े, यहाँ की तालाब जब रात को जगमगाएंगे तो कोटा के लोग भी बूंदी को देखने आएंगे।